Hello everyone, you are most welcome in this session. So आज हम लोग Fiverr में देखेंगे कि niche research कैसे करते हैं। तो niche research किनको करना होता है ये चीज़ पहले मैं क्लियर कर दूं। एक्चुअली में जो लोग बिल्कुल न्यू है लाइक Fiverr पे या जो एज अ फ्रेशर हैं जिनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो उनके लिए भी niche research मस्ट है। निश मीन्स होता है कि आप किस पर्टिकुलर स्किल में, किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आप इंटरेस्टेड हैं या किस पे एक्सपीरियंस। तो एक तो ये फ्रेशर्स के लिए भी ज़रूरी होता है, दूसरा जो एक्सपीरियंस होल्डर हैं जिनके पास कुछ एक्सपीरियंस है उनके लिए भी ये बहुत इम्पॉर्टेंट होता है कि उनको niche research करना चाहिए Fiverr पे अपना गिग बनाते टाइम, या जब आप कोई भी ऑर्डर मतलब ऑर्डर के लिए नया गिग बनाते हैं तो उसके लिए ये मस्ट है कि आपको niche research जरूर करना चाहिए। niche research करते टाइम कुछ चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। वही हम लोग अभी जब यहाँ पर पूरा एग्जाम्पल के साथ देखेंगे तो पूरी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो niche research में क्या होता है, जैसे सपोज dat आपको डिजिटल मार्केटिंग आता है या आपको वीडियो एडिटिंग आता है या एआई डेवलपमेंट आता है, तो उसमें भी बहुत सारे सब कैटेगरीज होते हैं। तो उसी चीज़ को देखते हैं कि किसको किस टॉपिक पे आपको जाना चाहिए, किस पर्टिकुलर स्किल को पकड़ कर करके और कितना रेवेन्यू बना सकते हैं। तो इसमें एक चीज़ होता है कि क्या वो जो भी आप स्किल लर्न कर रहे हैं या जिस पे आप गिग बना रहे हैं, क्या उस पे रेवेन्यू आ भी रहा है। मतलब क्या एक तो होता है कि क्या लोग सर्च कर रहे हैं, मतलब वॉल्यूम अच्छा है कि नहीं, दूसरा क्या रेवेन्यू भी आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो ये होना चाहिए कि कंपटीशन लो होना चाहिए और रेवेन्यू हाई होना चाहिए। ये मोटिव होना चाहिए जब हम लोग niche research करते हैं। तो niche research करते टाइम अभी हम लोग देखें, सपोज dat आपको वीडियो एडिटिंग आता है, तो यहाँ पे वीडियो एडिटिंग में जाते हैं, वीडियो एडिटिंग में जा कर के देख लेते हैं। यहाँ पर उनके लिए भी सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है जिनको स्किल नहीं आता है। तो आप यहाँ रिसर्च करके देख सकते हैं कि क्या-क्या स्किल्स इस समय डिमांड पे हैं जिनको आप लर्न कर सकते हैं और फिर आप अपना Fiverr पे प्रोफाइल बना सकते हैं, गिग्स बना सकते हैं और आप more than means 1 lakh to 2 lakh earn कर सकते हैं मंथली। तो इसमें अब जब हम आ, आ जाते हैं तो यहाँ पर देखते हैं, ये चीज़ देखने वाली थी 71,000 plus result means more than 71,000 लोगों ने वीडियो एडिटिंग पे गिग्स बनाया हुआ है, मतलब इतने प्रोफाइल्स हैं। अब इसमें आपको देखने वाली क्या चीज़ होती है, सेलर्स डिटेल्स। क्या सेलर्स डिटेल का मतलब ये होता है कि लाइक इतने लोग, इतने यहाँ पर सेलर इनरोल्ड है, इतने लोग इस पे काम कर रहे हैं, दैट मीन्स कि बायर्स इस पे हैं तभी तो काम लोगों को मिल रहा है। बायर्स का मतलब होता है यहाँ पे क्लाइंट्स, जहाँ से आपको वर्क आता है। तो इतनी सारे लोगों को यहाँ पर आप देखो, top rated seller 288, level 2 पे 6500, न्यू सेलर 57,000, तो ये इतने लोग हैं। लेकिन यहाँ पर ये देखेंगे तो ये बहुत हाई कंपटीशन है यहाँ पे, मतलब 71,000 यहाँ पर गिग्स यानी प्रोफाइल बने हुए ऐसे लोग इस पे काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे कंपटीशन थोड़ा हाई है। तो इसको, इसी चीज़ को एनालिसिस करने के लिए अब आप क्या देखना चाहिए कि ऐसा स्किल मतलब उसी में सब कैटेगरी जिस पे कि आप देख सकते हैं कि मतलब कंपटीशन कम हो। तो वीडियो एडिटिंग में यदि आप जाते हैं तो वीडियो एडिटिंग के अंदर और भी बहुत सारे, अब जैसे यहाँ पर देख रहे हो आप visual effects, video art, intro and outro videos, तो इसको भी देख सकते हैं। Suppose that intro and outro को देख लेते हैं, इसमें देखो आप 7800 है, यानी इतने ही गिग्स बने हुए, इतनी प्रोफाइल्स बनी है। तो यहाँ पे कंपटीशन थोड़ा लो है। और इसका सेलर डिटेल्स देखते हैं तो यहाँ पे भी स्कोप है, लोग मतलब यहाँ पर हैं सेलर्स और बायर्स यहाँ पर वर्क दे रहे हैं। तो ये यहाँ पर देखने से ये चीज़ समझ में आ जाता है। वहीं पे यहाँ पर जैसे कि ये चीज़ें, फिर सब टाइटल्स एंड कैप्शंस पे चले जाते हैं। वीडियो एडिटिंग यानी वीडियो एडिटिंग स्किल तो एक है ये, उसी के अंदर सब कैटेगरी की बात कर रहे हैं। अब इसमें चले जाते हैं सब टाइटल एंड कैप्शंस में। यहाँ पर आप देखो और कम कंपटीशन है और यहाँ पे सेलर डिटेल्स को देखें तो यहाँ पे वर्क भी है और अच्छा वर्क यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे जाके आपको थोड़े इनके गिग्स को देखना होता है कि क्या वाकई में काम है। जैसे ये लेवल 2 पे इनका प्रोफाइल है, लेवल 2 लेवल 3 मतलब ये होता है level 1 level 2 top rated, top rated बिल्कुल हाई पे होता है and level 1 and level 2 होते हैं। तो ये चीज़ देखने से आपको पता चल जाता है कि आ, मतलब ये लेवल्स होते हैं, Fiverr एक्चुअली में लेवल देता है इन लोगों को, लाइक मतलब कितना प्रोजेक्ट पे आप काम कर चुके हैं, कितना रेवेन्यू Earn कर चुके हैं, तो उसके बेसिस पे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सारे जो गिग्स बने हुए हैं, इनके गिग्स को देख करके थोड़ा सा समझ सकते हैं कि क्या अभी जैसे कि थोड़ा न्यू प्रोफाइल है तो क्या ये लोगों के पास भी काम है, इन लोगों ने काम किया हुआ है, तो 2 ऑर्डर्स इन क्यू आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब इस वाले प्रोजेक्ट में, इस वाले निश पे वर्क तो है। तो ये चीज़ तो क्लियरली देखने को यहाँ से मिल रहा है कि इस पे वर्क है। और आगे थोड़ा चल करके देख लेते हैं कि यहाँ पर कोई न्यू सेलर हो या ऐसा कोई हो तो उसका चेक कर सकते हैं कि कैसा है प्रोफाइल, इस पे वर्क है नहीं है।
लोग काम दे रहे हैं, मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। यहाँ पे चार्जेस क्या लोग रहते हैं ये भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए आप वीडियो एडिटिंग के ही अंदर ये एक आपको मिल रहा है सबटाइटल एंड कैप्शंस, और इसमें आपको कंपटीशन लो है, लेकिन आप यहाँ पे अच्छे से रेवेन्यू Earn कर सकते हैं। और ऐसे ही देख लेते हैं और भी आ, मतलब और निश पे चलते हैं और निश को एक्सप्लोर करते हैं। यदि जैसे राइटिंग एंड ट्रांसलेशन में आ जाते हैं, आर्टिकल्स एंड ब्लॉग पोस्ट को देखते हैं, इसमें आप देखो फिफ्टी फोर थाउजेंड है और इसमें मतलब ये है कि स्कोप है बहुत ज़्यादा, सेलर्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इतने सारे सेलर्स हैं, यानी यहाँ पे बायर्स आ रहे हैं, वर्क दे रहे हैं, तो ये चीज़ तो है। अब इसमें क्या है कि कंपटीशन भी उतना ही हाई है, क्योंकि इसमें फिफ्टी फोर थाउजेंड गिग्स ऑलरेडी बने हुए हैं, लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं और यहाँ पर देख भी सकते हैं आप। ऐसे मतलब गिग्स को ओपन कर करके, गिग्स का मतलब यहाँ पे प्रोफाइल होता है, उनको प्रोफाइल को ओपन करके थोड़ा सा डिटेल देख सकते हैं कि इन लोगों के पैकेजेस कितने हैं, कितने कोई प्रोजेक्ट इनके क्यू में है कि नहीं, तो ये सारे डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसी में क्या करते हैं, राइटिंग में चले जाते हैं। राइटिंग एंड ट्रांसलेशन में हम लोगों ने अभी आर्टिकल्स एंड ब्लॉग पोस्ट देखा था, अब पॉडकास्ट राइटिंग एक बार देखते हैं कि इसमें क्या है। यहाँ पर देखो आप, कंपटीशन बहुत कम है, ओनली सिक्स थर्टी थ्री गिग्स बने हुए हैं और यहाँ पर देखो तो अच्छा सेलर्स है। तो यहाँ पे आपका, आपके लिए स्कोप भी है, मतलब बाहर से यहाँ पे हैं, क्लाइंट्स हैं। अब आपको क्योंकि पॉडकास्ट राइटिंग अब धीरे-धीरे बूम पे है, मतलब इधर भी अच्छा चल रहा है और लोग इस पे आ, वर्क बहुत ज़्यादा मिल रहा है, तो आप यहाँ से प्रोफाइल्स को देख सकते हैं। जैसे लेवल टू पे भी ये काम कर रही है, वन ऑर्डर इन क्यू है यहाँ पे, और किसी का देख सकते हैं जैसे लेवल वन पे काम कर रहे हैं, इनका आप देख सकते हैं कि हाँ मतलब क्या है। तो इस तरीके से आप अलग-अलग लोगों का, जैसे कोई न्यू सेलर हो तो उनका भी देख सकते हैं कि न्यू सेलर के भी पास कोई वर्क इसमें दे रहा है नहीं दे रहा है। ये सारे डिटेल्स आपको यहाँ से मिल सकता है। तो ऐसे आपने जैसे देखा अभी राइटिंग एंड ट्रांसलेशन में गए हम लोग, जब आर्टिकल्स एंड ब्लॉग्स में गए तो उसमें कितना ज़्यादा कंपटीशन था, लेकिन वही पॉडकास्ट राइटिंग में कम है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसी में घुस जाइए, आपका यदि स्किल इसमें नहीं है, आपको नॉलेज नहीं, एक्सपीरियंस नहीं है तो मत घुसिए। हाँ, आप फ्रेशर हैं और जाना चाहते हैं, आप स्किल लर्न कर सकते हैं, डेफिनेटली आपको जाना चाहिए। और भी स्किल्स को ऐसे ही देख रहते हैं कि कहाँ पर, अब जैसे ग्राफिक डिजाइन में चलते हैं, लोगो डिजाइन पे, ये देखो आप, Two lakh fifty thousand gigs, यानी कंपटीशन बहुत हाई है, बहुत ज़्यादा हाई। यहाँ पर नो डाउट आप देखोगे कि सेलर डिटेल्स में अच्छा खासा स्कोप भी दिखा रहा है, यानी स्कोप तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन कंपटीशन इतना हाई है कि यदि आप न्यू हो Fiverr पे तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इस लोगो डिजाइन पे ही चले जाओ। लोगो डिजाइन में बहुत सारी सब कैटेगरीज होती हैं, उसमें बिल्कुल आप चूज कर सकते हो, लेकिन इस पे आपको इनिशियली नहीं जाना चाहिए। लेकिन हाँ, ऐसा भी नहीं कि बाद में आप नहीं कर सकते हो। जब आप अपना गिग्स बनाते हो और वर्क आते जाते हैं ना, तो उससे रिलेटेड आपके बहुत सारी कीवर्ड्स रैंक करने लगते हैं और गिग्स रैंक करने लगती है, तो आप डेफिनेटली बाद में लोगो डिजाइन और इस पे भी जा सकते हैं। अब जैसे हम लोग लोगो डिजाइन में बात करें तो like a minimalist, hand drawn, vintage, cartoon. अब इसमें जैसे हैंड ड्रॉन पे आप देख सकते हैं कि हैंड ड्रॉन में कैसा है। इसमें आप देखो एट थाउजेंड ही है, तो इसमें कंपटीशन लो है। अब इसका सेलर डिटेल्स एक बार चेक कर लेते हैं कि सेलर डिटेल्स कैसा है यहाँ पर, तो उससे थोड़ा सा हम लोग को पता चल जाएगा। ये थोड़ा स्लो चल रहा है, तो यहाँ पर देखो आप स्कोप अच्छा है और यहाँ पे कंपटीशन लो है, तो बल्कि आपको इसमें लोगो डिजाइन में इसको हैंड ड्रॉन को चूज करना चाहिए या दूसरे को चूज करना चाहिए। ऐसे ही यदि हम लोग चले जाएं प्रोग्रामिंग एंड टेक के अंदर, इसमें हम लोग बात करें जैसे ए आई चैटबॉट की देख लेते हैं कि क्या है। ये आप देखो वन थाउजेंड वन हंड्रेड, ये डिपेंड करता है क्योंकि ये टेक्निकल स्किल है, तो ये, ये कोई ऐसा भी नहीं होगा कि हम बहुत ज़्यादा, तो यहाँ पे स्कोप दिखा रहा है बहुत ज़्यादा हाई तो नहीं है, लेकिन मीडियोकर लेवल का है इस पे स्कोप। और वहीं पे हम लोग देख रहे हैं प्रोग्रामिंग एंड टेक में कस्टम ChatGPT ऐप्स, इसमें देखो रिजल्ट, अ, मतलब वन हंड्रेड फोर गिग्स बने हुए हैं, यानी कंपटीशन तो बिल्कुल नहीं है या बहुत ही कम है। लेकिन क्या स्कोप है, तो इसमें आप देखो स्कोप दिख ही नहीं रहा है क्योंकि बहुत ही कम बायर्स इसमें अपने वर्क को अभी दे रहे हैं, बहुत कम क्लाइंट्स अवेलेबल हैं। तो ऐसे इसके स्कोप पे अभी नहीं आपको चले जाना चाहिए। हाँ, ये डेफिनेटली इमर्जिंग, अ, ये, अ, स्किल है, इस पे आगे आने वाले दिनों में हो सकता है कि ये बूम करे और इस पे वर्क मिले, लेकिन अभी फिलहाल के लिए इस पे इतना ज़्यादा नहीं है। तो ये सारी चीज़ों को आपको रिसर्च करना होता है और तब जाके देखना होता है कि किस स्किल पे, किस सब कैटेगरी पे आपको काम करने पे, जहाँ पर कि लो कंपटीशन हो और रेवेन्यू हाई हो, वहाँ पे आपको इनिशियली फोकस करना चाहिए जब आप Fiverr पे जाते हैं। बाद में ऑटोमेटिकली आप ग्रो करने लगते हैं और फिर सारे टाइप के कैटेगरी, मतलब अपने ही निश के सारे कैटेगरी में डेफिनेटली आप Earn कर सकते हैं और सारे टाइप के प्रोजेक्ट्स आपको मिलने लगते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में फिर डिस्कस करेंगे keyword research के बारे में। Thank you, thanks for watching.